Hello and welcome welcome back to my channel. मैं हूं अनिर्बान और आज आप लोगों के लिए लेके आया हूं करंट फीलिंग्स का वीडियो। जी हाँ, आज वीडियो थोड़ा सा लेट अपलोड होगा क्योंकि लाइव में गया था, आप लोगों से मुलाकात किया था। उसके बाद मेरे को लगा कि नहीं, मेरे को तो कुछ करना ही है, क्योंकि जो लोग लाइव में अटेंड नहीं कर पाए या फिर क्वेश्चंस नहीं मिला, एटलीस्ट अगर आपके लव रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आपको इस रीडिंग से आपको आंसर्स मिल जाएगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड मेरे इंस्टाग्राम को भी फॉलो करना मत भूलिए। और कमेंट सेक्शन में जो भी scammers है आप लोगों को स्कैम करने की कोशिश करें, प्लीज़ स्कैमर से बचिए। मैंने कभी भी आपको एडवांस पेमेंट नहीं बोलूँगा, मैंने कभी भी आपको नहीं बोलूँगा कि पैसा भेजिए उसके बाद रीडिंग करूँगा, क्योंकि मैं पहले रीडिंग करता हूँ उसके बाद पैसा। तो let's see, ये आपके प्रेजेंट पार्टनर हो सकता है, पास्ट पार्टनर हो सकता है, ये आपके क्रश हो सकते हैं, हस्बैंड हो सकते हैं। क्या वो फील कर रहे हैं आपके साथ? Eight of cups, okay, the fool, oh my god, और क्या बाकी है आज? My goodness. सो आज आपके पार्टनर बहुत ज्यादा सीरियस है। यस, वो उसको पता चल रहा है कि उसके लाइफ में ना एक्चुअली कोई एंटरटेनमेंट नहीं है, कोई नहीं है उसके लाइफ में आपके बिना, क्योंकि वो बहुत ईगोइस्टिक पर्सन था। उसको लगता था कि लाइफ में you know पढ़ाई की ज़रूरत है, काम की ज़रूरत है, पैसे का ज़रूरत है, प्यार का उतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। प्यार तो इमोशनल चीज़ है, क्योंकि लोग उसको खिलवाड़ किया है, लोग उसके पास्ट के साथ खिलवाड़ किया है, उसके साथ खिलवाड़ किया है, ये ट्रस्ट इश्यूज है। आपके पर्सन आपको कभी भी ट्रस्ट नहीं कर पाता था। अभी अभी मैं देख रहा हूँ वो ना कोई बैड हैबिट्स को छोड़ रहे हैं। वो हो सकता है बहुत दिन ऐसा भी हो सकता है कि वो आज सोशल मीडिया पे ऑनलाइन ही नहीं आया है और ज़्यादा बात भी नहीं किया है, क्योंकि वो अपने अंदर से बात कर रहे हैं, अंदर के साथ बात कर रहे हैं, यानी कि सोल के साथ बात कर रहे हैं। तो उसका एक ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, वो नए बिगिनिंग्स के लिए जा रहे हैं और वो आपके साथ बात करेंगे। अगर आप सेपरेशन में हो तो यहाँ पे रिकॉन्सिलिएशन एक्सपेक्ट कर सकते हो आप, क्योंकि the full मतलब एक नया जर्नी, the full मतलब एक स्पिरिचुअल जर्नी। तो हो सकता है आप एक ट्विन फ्लेम कनेक्शंस के साथ हो, हो सकता है आपके पार्टनर मैरिड हो या फिर आप भी मैरिड हो, या फिर ये आपके मैरिड होने के बावजूद भी एक पर्सन के साथ हो, या फिर आप मल्टीपल दो पर्सन के साथ फील करते हो एनर्जी और आप खुद को रोक नहीं पाते हो या फिर डिसीजन नहीं ले पाते हो कि किसके पर्सन के पास जाएंगे। तो यहाँ पे कार्ड्स आया है Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Leo, Sagittarius and Gemini, Libra, Aquarius के। यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि आप दोनों पर्सन को डील कर रहे हो। हो सकता है कि आपके एक ऐसे फ्रेंड है जो आपको मन से पसंद है और एक ऐसे फ्रेंड है जो आपको बहुत पसंद करते हैं, बट आपको पता है कि एथिकली उस पर्सन के लिए आपको जाना चाहिए और जो आपको पसंद है शायद वो पर्सन आपको उतना ज़्यादा प्यार नहीं करते। बट यूनिवर्स आपको ऐसे नहीं बोल रहे, यूनिवर्स आपको बोल रहे कि देखो अभी आपके आंखें बंद है बट फिर भी आपके मन के आंखें तो खोला है, राइट। तो आपको पता है कि आपको दोनों ही पर्सन पसंद करते हैं, या फिर आपके लाइफ में अभी जो भी पर्सन है वो पर्सन आपको पसंद करते हैं, बट उसके तरीका बहुत गलत है, उसके ईगो इशू है, वो हमेशा खुद को आगे और आपके पीछे रखते हैं आपको। एंड सेकेंडली ये भी चीज़ देख रहा हूँ कि उसको वो एक बॉन्ड लीडर है, तो हो सकता है कि वो हमेशा आपको सलाह दे, वो हमेशा आपको कोई भी परामर्श दे सकते हैं, वो हमेशा आपको ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, ये करना होगा, ये नहीं करना होगा, ये सब बोलते रहते हैं। और आप काफ़ी हद तक फ्रस्ट्रेटेड भी होते हो बट कुछ बोल नहीं पाते हो क्योंकि आपको डर लगता है कि कहीं अगर आप कुछ बोल देंगे तो ये शायद आपको आपके साथ बातें ख़त्म कर सकते हैं। तो ये डर लेके आप चलते हो और वो इस चीज़ को एंजॉय करते हैं। बट अभी ऐसा नहीं होगा, ये पर्सन आपके साथ आए, आपके सामने आएंगे, सरेंडर करेंगे। यहाँ पे मैं देख सकता हूँ आप में से जो लोग इंट्यूटिव हो, साइकिक हो, हीलर हो, या फिर आप में से जो लोग पूजा करते हो, प्रेयर करते हो, कोई भी मैजिक का इस्तेमाल कर रहे हो, तो आपको साफ साफ पता है कि ये पर्सन आ रहे हैं। शायद आपको ड्रीम में देखे हो आप, या फिर आपको कोई साइकिक ने बोला है, तो आपके जो भी स्पेल, जो भी मैनिफेस्टेशंस, जो भी क्राफ्ट, जो भी प्रेयर्स आप किए थे एक टाइम पे, वो उसका असर इस रीडिंग पे आ रहा है। फाइनली कोई पर्सन आपके सामने आएंगे, वो आपको सरेंडर करेंगे, वो ये भी बोलेंगे कि क्यों उसके साथ आपका झमेला हो रहा था, क्यों उसका ईगो इश्यूज इतना ज़्यादा है, क्यों वो इतना ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं और क्या हो आप उनके लिए, ये इतना प्यार करते हैं और ये जो इतना दिन से छुपा के आ रहे हैं। ये रिलेशनशिप किसी किसी के लिए आठ साल, किसी किसी के लिए दस साल, किसी किसी के लिए आठ महीना, किसी किसी के लिए एक दो साल, किसी किसी के लिए एकदम नया। तो ये जो पर्सन है ना, ये बहुत जल्दी आएंगे और बहुत जल्दी कमिट करेंगे। आप लोग फिजिकली मीट कर सकते हो, आप लोगों का मुलाकात हो सकता है, या फिर कोई गिफ्ट्स ये आपके लिए भेज रहे हैं। मैं देख रहा हूँ कि एक ओवरऑल हैप्पी आउटकम, बट ये पर्सन मुंह से नहीं, मतलब इसको पता नहीं है कि कैसे ये आपको अप्रोच करेंगे, इसको पता नहीं है कि कैसे आपको थोड़ा सा प्यार से समझाएंगे, इसको पता नहीं है कि आपको कैसे मनाएंगे। तो ये गुस्सा करना जानते हैं और ये जानते हैं कैसे रिलेशनशिप से बाहर आना होता है। तो इसको अभी भी इसके इसके मन में ये चल रहा है कि ये आपके साथ बहुत ही बदतमीजी से बात किया है, किसी किसी के लिए देखा हो कि घोस्ट करके चला गया है, यानी कि बात ही नहीं किया है। किसी किसी के लिए मैं ये भी देखता हूँ कि इसका जब मन होता है तब ये बात करता है, जब इसका मन नहीं होता है तो बात नहीं करता है। तो आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हो, क्या आप इस पर्सन के साथ रहेंगे कि नहीं। तो ये आके आपके कंफ्यूजन को क्लियर कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि इसको ये इसको पता चला है कि ये डिवाइनली कनेक्टेड है, कोई स्पिरिचुअल कनेक्शंस है आप दोनों के बीच में। तो ये पूरे दिन तो ये स्वीकार नहीं करते, बट इसके मन के अंदर कहीं ये होता है कि आप हो। हो सकता है कि ये पूरा दिन काम में बिजी है, बट मन के अंदर एक जगह पे आप हो इसका। तो इसके लिए ये हमेशा प्रेयर करते हैं। ये हो सकता है कि ऐसे पर्सन जो भगवान को नहीं मानते हैं, ये हो सकते हैं ऐसे पर्सन जिसके लिए ये सब प्रेयर्स वगैरह ये सब ऑथेंटिक नहीं है, बहुत प्रैक्टिकल किस्म के पर्सन है, बट फिर भी इसको कहीं ना कहीं एक आपके लिए शायद इसका एक प्रेयर्स रहता है कि काश आप दो, आप दोनों मिल जाए, काश आप दोनों बात कर सके। बट ये रहा इनका इनर वर्ल्ड, इनके अंदर में ये सब चलता है। बट बाहर में अगर आप देखोगे ये पर्सन आपको प्यार भी नहीं करते, बात भी नहीं करते, बात भी नहीं बोलेगा, अप्रोच भी नहीं करेगा। ऐसा लगेगा जैसे कि आप ही इस रिलेशनशिप में पड़े हो because of you, मतलब आप खुद के लिए ही इस रिलेशनशिप पे हो। जैसे कि ये कोई परवाह ही नहीं करते, जैसे कि ये कोई आ, मतलब आप आपके बारे में ये सोचते तक नहीं है, सिर्फ पैसे के लिए, फिर आप खूबसूरत हो इसीलिए ये आपके साथ है, या फिर ऐसा हो सकता है कि सिर्फ फिजिकल इंटीमेसी के लिए आपके साथ है। ये आपके हमेशा ऐसा मन में चल रहा होगा, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये पर्सन देखो, ये करंट फीलिंग्स रीडिंग हमेशा जो होता है ये जेंडर बेस्ड रीडिंग नहीं होता है, सोल बेस्ड रीडिंग होता है। तो ये पर्सन ना हमेशा ऐसा बिहेव करता है जैसे कि मान लो बहुत ही खूबसूरत ये है और इसको पता है कि इसको बहुत लोग चाहते हैं, बहुत लोग मैसेज करते हैं, बहुत लोग इसको भाव देते हैं, तो इसीलिए ये चाह मतलब ये ऐसे बिहेव नहीं करते कि नहीं इसको आपकी ज़रूरत है, ये आपको चाहिए, या फिर इसको सिर्फ आप चाहिए, ऐसे कभी भी नहीं बोला है ये। हाँ, बट ये बोलेंगे, अभी ये आपके सामने आके ये सब चीज़ बोलेंगे। जैसे आप चाहते हो कि ये थोड़ा सा आके आपको सपोर्ट करे, आपको स्टैंड, आपसे बात करे, आपके लिए स्टैंड ले, आपको थोड़ा सा सरप्राइज दे, आपको लेके घूमने के लिए जाए, थोड़ा सा पिक्चर्स क्लिक करे, छोटे छोटे सरप्राइजेस, छोटे छोटे खुशियाँ ये आपको देंगे। हो सकती है ये एक मैरिड पर्सन हो, हो सकता है सेपरेटेड पर्सन हो, हो सकता है ये इसके पास बहुत खराब हो इसीलिए किसी को ट्रस्ट नहीं करते हैं, बट ये पर्सन दिल का साफ है। तो इसीलिए आ, मैं देख रहा हूँ कि ये आपके सामने आके बहुत आसान तरीके से समझाएंगे आपको। अभी मैं देखूंगा आप दोनों के एनर्जी कैसा है, वाइब्स नहीं है आज, आज एनर्जी देखूंगा। देखिए ये है आपकी एनर्जी। आप हमेशा डर रहे हो, आप इसीलिए डर रहे हो क्योंकि आपके साथ इसका बात नहीं हो रहा है। तो आप हमेशा चाहते हो कि ये थोड़ा सा बात करे, थोड़ा सा ज़्यादा बात करे, आपके बारे में सोचते रहे, आपको थोड़ा सा पैम्परिंग करे, आपके लिए ही मैसेज करे, आपको थोड़ा सा ऑब्सेसिव होके बात करे। सो आप इसीलिए डरते हो, बट कमिटेड है, कमिटमेंट ये देंगे, बट आप थोड़ा सा काइंड ऑफ घबराते हो। आप चाहते हो कि जल्दी जल्दी हो जाए, शादी हो जाए, जल्दी जल्दी आपके सामने आए, आपको प्यार करे। आप और कुछ नहीं चाहते हो, सिर्फ प्यार चाहते हो, थोड़ा सा वक्त चाहते हो इनसे। इसका एनर्जी देख लेता हूं। ओ my God, knight of pentacles, बहुत रिलायबल पर्सन है। शायद ये घूम रहा है या फिर कहीं पे गए हैं या फिर कहीं से लौट के आए हैं या फिर आप लोग लॉन्ग डिस्टेंस पे हो, यानी कि ओनली मैसेज और कॉल पे बात किए हो, बहुत दिन हो गए आप लोग मिले नहीं। एक ऐसा पर्सन दूर से आपको बहुत अच्छा वाइब्स दे रहे हैं और दूर से आपको ऐसा एहसास जता रहा है कि यही आपके लिए है और यही आपके फ्यूचर है और यही आपके काइंड ऑफ सोलमेट है। सच में ये लोग सोलमेट वाइब्स लेके ही आ रहे हैं। ये हो सकता है कि कि एक स्टेबल कनेक्शंस के काइंड ऑफ करीब आप दोनों ही जा रहे हो, दोनों के एनर्जीज बहुत अच्छा है और मैं देख रहा हूँ कि आपको डर है बट आप इसके साथ ही रहना चाहोगे और ये शायद अभी कमिटमेंट नहीं दे रहे बट फ्यूचर में कमिटमेंट देंगे। तो energy outcome, yes, seven of cups. बहुत ज़्यादा डाउट्स है इस पर्सन के अंदर, बहुत ज़्यादा। अभी भी आपको ये परीक्षा ले रहे हैं, अभी भी मतलब परीक्षा लेते लेते ये लोग थक जाएंगे बट परीक्षा लेना नहीं छोड़ेंगे। इतना परीक्षा शायद आप लाइफ में कभी नहीं दिए हो। तो ये पर्सन अभी भी आपको परीक्षा लेना चाहते हैं। ये पर्सन अभी भी डाउटफुल है कि हो सकता है कि उसको और कुछ दिन देखना होगा, हो सकता है उसको और कुछ दिन आपके साथ टाइम स्पेंड करना है, हो सकता है आपके लाइफ में कोई और हो। हमेशा उसको आपको मतलब ये आपको खोना नहीं चाहते। क्या होता है मैं बोल दे रहा हूँ, आप जब भी इसको मैसेज करते हो ना तो ये ऐसा बिहेव करता है जैसे कि आप एग्जिस्ट ही नहीं करते हो, आप मैसेज करके कितना बड़ा गलती कर दिए हो। और जैसे आप सात आठ दिन मैसेज नहीं करोगे या फिर बात नहीं करोगे या फिर इग्नोर करोगे, वो धीरे धीरे आपके करीब आएगा और वो आपको कोई पूछेगा कि क्या चल रहा है आपका, क्यों आप मैसेज नहीं कर रहे हो, क्या आप किसी दूसरे पर्सन को डेट कर रहे हो, क्या आप दूसरे पर्सन के साथ बात कर रहे हो, क्या ये रिलेशनशिप का, बहुत अजीब किस्म के ऑन एंड ऑफ चल रहा है। बट प्रिटेंड ऐसा हो रहा है, मतलब प्रिटेंड ये ऐसे कर रहे हैं कि ऐसे कुछ नहीं हो रहा है, ये तो आपको प्यार ही नहीं करते, आप लोगों के बीच में तो कुछ नहीं है, या फिर ऐसा हो रहा है कि आप लोग बहुत अच्छे रिलेशनशिप में हो बट काम का बात नहीं हो पाते, वो अवॉइड करते हैं। मतलब जब भी आप बोलते हो कि रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या होगा या फिर कैसा है, कैसे आपको जाना चाहिए, कैसे आपको अप्रोच करना चाहिए, कैसे पेरेंट्स के सामने आप लोग आएंगे, ये सब चीज़ को ये डाल देते हैं, मतलब एकदम साइड में डाल देते हैं। बट जब भी ये खुद खुद के साथ बातें करते हैं तो इस आपको ये मतलब आपके बारे में ये हमेशा सोचते रहते हैं, आपको लेके ये जाने का कहीं पे डिफरेंट लोकेशंस पे घूमने का प्लान है, बहुत नए नए जगह पे ये घूमना पसंद करेंगे आपको लेके, और फ्यूचर में ये आपके साथ और क्या क्या कर सकते हैं, ये इसके बारे में इसको हमेशा सोच रहता है। चलिए देख लेता हूँ इस कनेक्शंस का आपके पर्सन के जो नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, यानी कि आपके पर्सन कौन से नेक्स्ट एक्शंस करने वाले हैं। देखो नेक्स्ट एक्शन का फर्स्ट कार्ड है फोर ऑफ कप्स। धीरे धीरे पास्ट इश्यूज को भूल जाएंगे ये और आपके करीब आएगा, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि पास्ट में कुछ ऐसा चीज़ के बीच, मतलब आप दोनों के बीच में झगड़ा हुआ था कोई छोटे मोटे कारण की वजह से, और कोई भी थर्ड पार्टी को लेके, फ्रेंड्स को लेके, या फिर कोई उनके हैबिट्स को लेके, या फिर वो कुछ टॉन्ट किया था या फिर कुछ बोल दिया था और आपने रिप्लाई कर दिए थे, उसके बाद वो बहुत हर्ट हुए आपके बात को लेके। तो पास्ट की हीलिंग्स हो रहे। उसके बाद आ रहा है फाइव ऑफ कप्स, यानी कि you know आप दोनों के बीच में आ, कुछ पास्ट इश्यूज है या फिर दोनों के एनर्जी में मैं देख रहा हूँ कि आपका भी पास्ट खराब है, उनका भी पास्ट खराब है, तो लिटरली मैं एक चीज़ देख सकता हूँ कि आपको वो सॉरी बोल रहे हैं फिर आप उनको सॉरी बोल रहे हो, बट दोनों बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइस कर रहे हो और एडजस्ट कर रहे हो। तो हो सकता है वो आपके इम्परफेक्शंस को एक्सेप्ट करेंगे और आप भी उनके इम्परफेक्शंस को एक्सेप्ट करोगे, बट दोनों के बीच में एक बहुत अच्छा सॉरी मैसेजेस का एक्सचेंज होगा और दिल से हार्ट टू हार्ट कनेक्शंस को आप फील करेंगे दोनों। उसके बाद कार्ड आता है द टू ऑफ पेंटिकल्स, यानी कि बैलेंस। तो आप दोनों के बीच में एक चीज तो तय हो जाएगा कि ये पर्सन बहुत बिजी रहते हैं, शायद इसीलिए ये आपको बात नहीं कर पाते, तो ये इग्नोर नहीं करते हैं, ये चीज़ ये बोलेंगे। और दोनों के बीच में एक बहुत हारमोनियस चेंजेस आ रहे हैं, बहुत पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं। जैसे कि मान लो उसका मूड स्विंग्स कम होगा, वो आपसे बदतमीजी से बात नहीं करेंगे, स्लोली बात करेंगे, चीज़ों को समझाएंगे, रिप्लाई दे देंगे, कब क्या कर रहे हैं इस चीज़ को वो बोलेंगे, और आप इनको थोड़ा सा ट्रस्ट कर पाओगे, आप इनको, इनके लिए कुछ करोगे। हो सकता है आप लोग डिनर डेट, कॉफ़ी डेट पे जा सकते हो, लंच डेट पे जा सकते हो, या फिर मैं देख रहा हूँ कि उसके लिए आप कहीं पे कुछ लेके आ रहे हो। सो दोनों के बात होगा, एक्सचेंज होगा, बहुत अच्छे से बात करेंगे, बहुत अच्छे से प्यार करेंगे और एक पॉजिटिव चेंजेस आपके लिए उसका आ रहा है। हालांकि वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज ऐसा रहता है कि फ्यूचर में क्या होगा पता नहीं है, शायद इस कनेक्शंस को छोड़ देना चाहिए, ये सब वो बोलता रहता है, बट ये छोड़ेगा कब नहीं, क्योंकि ये और आप एक बहुत तगड़ा बॉन्ड के करीब जा रहे हो और ये अनकॉन्शियसली जा रहे हो आप लोग। अभी देखूंगा क्या होगा इसका फ्यूचर, क्या आ रहा है इसका फ्यूचर, इस रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या आ रहा है। देखिए यहाँ पे आता है फाइव ऑफ पेंटिकल्स, तो दरवाजा का चाबी यहाँ है और आप लोग बैठ रहे हो। सेम चीज मैं बोल रहा हूँ, ये किसका काइंड ऑफ सिंबल है? आपको पता है कि मैनिफेस्टेशंस करना है, आपको पता है कि हाँ लोग करते हैं, लॉ ऑफ अट्रैक्शंस करते हैं, बट आपको नहीं करना है क्योंकि आपको पता ही नहीं कि कैसे करना है। मतलब क्या है, आपके पास ही खुद के की है कि आपको खुद को भी पता है कि आपको बे लीफ लेके रिचुअल करना होगा, कैंडल लेके रिचुअल करना होगा, और एक दिन में नहीं, एक बेबी होने में टाइम लगता है नाइन मंथ्स, तो एक मैनिफेस्टेशंस होते हुए टाइम लगता है, फुलफिल होते हुए बहुत टाइम लगता है, किसी किसी के लिए एक साल, किसी किसी के लिए दो साल, बट करते तो रहो डेली बेसिक पे, डेली बेसिक पे। एक जब तक ना इस की को आप ढूंढ पा रहे हो तब तक ये दरवाजा नहीं खुलेगा। तो फ्यूचर यही है कि आपके पास की है, बट अगर आप डिवाइन से मदद नहीं मांगोगे या फिर आपको पता नहीं चलेगा कि कैसे मदद मांग सकते हो आप, तब तक आप एक ही जगह पे रिपीट करते ही रहोगे, रिपीट करते ही रहोगे। तो यहाँ पे स्पेल की जरूरत है, यहाँ पे नेगेटिविटी रिमूव की ज़रूरत है। यहाँ पे थर्ड पार्टी का भी रिमूवल हो जा रहा है। अभी मैं आपके लिए एक मैसेज पुल करूंगा मेरा यूनि एंजल्स के कार्ड से। अभी मैं देखूंगा आपके क्या आउटकम आ रहा है इस रिलेशनशिप का, एंजल्स का मैसेजेस क्या आ रहा है इस रिलेशनशिप का। देखिए देखिए देखिए, आप लोग देखिए, romance and connections and bottom of the deck में आया है डू द वर्क. सो आप अपना काम कीजिए, आप बेइंतहा इसको मोहब्बत कीजिए, रोमांस और कनेक्शंस ऑटोमेटिक बन जाएगा। इसी के साथ रीडिंग को खत्म करता हूँ। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा। प्लीज अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो कमेंट करके बोलिए I am loving my partner, I am loving my partner, I am loving my partner, I am loving my partner. तो इसी के साथ रीडिंग को खत्म करता हूँ, चलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Bye bye, take care, good night. Timeless video है तो जब भी देखोगे तब भी ये वीडियो आपके लिए एप्लीकेबल हो जाएगा। टाटा।